वेलकम टू स्टेडी पॉइंट सिलेगुरी आप स्टेडी पॉइंट सिलेगुरी के इस नए वीडियो में आपका स्वागत है हम लोग देख रहे हैं क्लास 7 का हिस्ट्री मौडल अलेक्टिविटी टास्ट को आप अपने स्क्रीन पर पार्ट वन का कोशन पेपर को देख पा रहे होंगे और इनी सब का सॉलूशन आपको मिलने वाला है इसके बाद भे पार्ट टू का हम लोग देखेंगे अगर अभी थक आप इसके स्टडी पॉइंट से लिगड़ी को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो तुरंट सब्सक्राइब कर दीजे बेल बटन को भी दबा दीजे ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सॉलूशन पार्ट वन को देखें सेन यूग में बौत धर्म का प्रचार वब प्रसार कम हो गया था इसे पर दो या तीन लाइन लिखिए वनसानुगत दृष्टी से सेन पहले ब्रामन थे देखिए ठीक है सेन पहले क्या थे ब्रामन थे इसे इसको आप समझ लिजे पहले वो लोग ब्रामन थे उसके बाद में वे छत्रिय हो गया सेन सासक जो थे बलाल सेन वे कटर ब्रामन थे ठीक है आचरन को उन्होंने प्रतिस्टा किया वहीं लक्षवन सेंज जो थे वैशनों थे और उनके बाद में परवर्ती सासक क्या हो गए शैव हो गए ठीक है स्वियू जी के उपाशक हो गए इस चीज को समझे लेजी इस कारण सेंवन्स के सासकों ने बौत धर्म के प्रचार प्रसार पर ध्यान नहीं दिया ठीक है नेक्स कोशन को देखिए प्राचीन बंगाल के जीस अंचल और नदी का नाम दीतिया अध्याय में सेकंड चैप्टर जो आपने पढ़ा है में पढ़ा है उसकी तालीका त्यार कीज़े तो देखिए प्राचीन काल के अंचल कोन कोन है पुंडर वर्धन वारेंद्र ब बंग, बंगाल, राड, सुम, गौड, सम्तट और हरीकेल उसी तरह से नदी कौन कोन है भागिरती, पद्मा और मेगना को देखिए यह थोड़ा बड़ा कोशन है इसको ध्यान से समझेगा सामंतिय बेहुस्ता जो था भारत में उसका चीत्र बनाना है मतलब पिरामीड का च स्क्रीन पर आ रहा होगा, उसको देख लिजे, उसको समझने के लिए आप देख लिजे, उताढ़ना नहीं है, बनाना है जो आपकी स्क्रीन पर अब दीख रहा है, चीत्र में सामंतिय बेहुस्ता का त्रीभूज या पिरामीडी आकार क्यों आउसक है, इसके बारे में इशक होते थे तो यह परस्ट फर्स्ट पार्ट का एंसर हो गया अब दीतिय पार्ट का एंसर दिखे इस वाले हिसे का भारत के सामंती व्योस्ता में सबसे नीचे जनता है उसके उपर सामंत या मध्यम सुरेनी के सासक फिर मध्यम सुरेनी के सासकों के कुछ उपर महा सामंत सभिस्सी उपर राजा, इस तरह से राजस्वा और सास्षन का अदिकार भिविन अस्तरों में विभाजीत होता था। अतानीचला हिस्सा। अधिक Lewis स cambi步 हो गया प्राले क्रिशक जादा हैं और उसके उपरी हिस्सा में आस्ते आस्त ऊपर जा रहे हैं तो देखें क्या हो रहा है कि पतला होते जा रहा है छोटा होते जा रहा है आकरिती इसलिए त्रिवुजाकार या पिरामिट के आकार का त्यार हो जाता है ठीक है लास्ट कोश्चन देखे, पार्ट वन का, इसमें बुला गया पाल और सेन युग में कीस फसल की खेती होती थी, उसकी तालिका बनाना है, और उनमें से कीन फसलों की खेती अभी की जाती है, यह दिया हुआ है, देखे, पाल वन्स में खेती होती थी, सरसो, धान, बिवन तरह के फल, जैसे आम, कटहल, केला, मसूर, खजोर, नारियल, इत्यादी, केवल पाल वन्स में दाल का उलेख नहीं है, ठीक है, जो अभी हमारे हम तो होता ही होता है, ठीक है, बर्तमान में रियुक्त, उपर के सभी फसलों की खेती अभी भी की जाती है, पाल और सेन, यूग के फसलों में दाल का उलेख नहीं मिलता है, और अब दाल के साथ बाकी फसलों की भी खेती बंगाल में की जाती है, है ना, तो अब आगे बढ़ते हैं, पार्ट टू के लिए मॉडल एक्टिविटी टास्क, हिस्ट्री, पार्ट टू, क्लास सेविन को अभी देखने जा रहे ह इसमें तीन कोश्चन दिया गया है, आप अपने स्क्रीन पर कोश्चन को देख पा रहे हैं, और इसी कोश्चन का उत्तर हम लोग अब देखेंगे, फिर से आप से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप इस वीडियो को जादा से जादा अपने दोस्तों से शेर कीजे, ताकि उ सांग बौध विद्योशी था, या कहावत, या कथन सही है, या गलत है, बताना तीन से दो से तीन वाक्य में उतर देना है, या तो सम्भव है नहीं, फिर भी हम लोग थोड़ा से जादा ही लिखेंगे, देखकर समझने की कोशिस कीजे, धार्मिक दिश्ची से सांग शीव के उपाशक थे, मतलब वो क्या थे, शेव थे, ठीक है, आरे मंजू मूल कल्ब, नामक बहुत ग्रंत और हुए इंसांग के यातरा बितांत में उन्हें बहुत विरोधी कहा गया है, ससांग का यह वी आरोप लगाया जाता है, कि उन्होंने बहुत विक्चियों की हत् जा गया था, ठीक है, फिर इसके अलावे फिर दूसरा क्या तथे सामने आता है, कुछ इतिहासकार मानते हैं कि ससांग बिना किसी कारण वस बौध बिरोधी नहीं हो सकते, अता ससांग को बौध बिरोधी मान लेना उचित नहीं होगा, इस इसको आप समझ लीजी और याद कर लीजे, नमबर टू को देखे, सुल्तान महमूद का भारत पर 16 बार आकर्मन करने का प्रमु कारण क्या था, वह भारत पर 14 बार आकर्मन किया, सुल्तान महमूद क्या था, गजनी का सासक था, यह याद रखिएगा, गजनी का सासक, ठीक है, और वह 16 बार भारत पर आकर् ठीक है क्या कारण था उसका भारत की संपती जो दिखती थी उसे आकूत संपती जिसको बोले उसको देखकर उसके मन में बहुती लालच से जगता था और वह मंदीरों से धन संपती को लूट कर गजणी ले जाना उसका में टागेट था दूसरा था उसका जो इलाका था अपना साशन समराजिय था खुरासान या मदेशिया का वहाँ पर उसको खर्च करके उन्नत करना कहने का मतलब क्या अजीस तरह भारत से सुल्तान महमूद ने प्रचूर संपती को लूटा उसी तरह से उसे अपने राजे में खर्च किया चाहे इन्वरसिटी बनाने में बिश्वी डेलाय बनाने में या फिर जलासाय बनाने में काफी सारे चीज समाजी कारे के रूप में इस्तमाल किया आगे बढ़ते हैं, तीन नमबर कोश्ण में देखिए, दो-तीन वाक्य में लिखने के लिए बोला जा रहा है, किन्तु इतना कम वाक्य में इसको समझा पाना संभो नहीं है, इसलिए थोड़ा बढ़ा करके लिखा गए, आप चाहें तो छोटा करके लिख सकते हैं, एक नमब चोटी मचली को बड़ी मचली खा जाती है ना, इसी चीज़ को, मतस्य नहीं के आर्थ है, क्या आर्थ है, देश की अराजकता या अस्थाई राज्य के अभाव से लिया गया है, ठीक है, जैसे तलाब की बड़ी मचली जीस तरह से चोटी मचली को खा जाती है, उसी तरह से आराजक्ता के समय सकती साली वर्ग दुर्बल लोग पर रतेचार करते रहते हैं। तो ऐसी स्थीति कब आया है? कब आया ये स्थीति? बंगाल में जब ससांग की मिर्तु हो गई उसके पश्यात करीब करीब 700 के मध्या, इसवी से लेकर 800 के मध्या इसवी तक करीब एक सो वर् करते थे और जो गरीब हैं उनसा प्यतित्चार किया करते थे। इसों को मध्यush 현ia नियाय कहा जाता है। नेस देखेंए ब्रहुम्दे. ब्रा yön vigor जमीन दान करनी के बीहस्ता को ब्रहुम्यदे बेवस्था कहा जाता है, इसी इसको याद रखिएगा, यहाँ पर ब्रह्मदे लिखा हुआ है किन्तु वास्तों में यहाँ पर इसका मतलब है ब्रह्मदे बेवस्था से, खेती लाहिल जमीन का परिमान बढ़ाने के लिए बिजयी सासक अधिकांस बाहर क्या करते थे, ब्रह मनों से, खेती यही है ब्रह्मदे बेवस्था, लास्टकोशन देखे, खिलाफद के बारे में टिप्ड़िगी लिखना रूस के बाताना है, मुहमद साहब की मिर्तु के बाद, खेते, इसलाम धर्म के संस्तापक जो थे, मुहमद साहब, उनके मिर्तु के बाद उनके चार प्रमुक साथ ही एक-एक करके मुसलमानों के नेता बनते हैं ठीक है यह सब पता है अर्वी सब्ध में खलीफा का अर्त होता है परतिनीथी या उत्राधिकारी फलता इस्लामिक जगत में खलीफा ही राजनीतिक और धार्मिक नेता बन गये उस समय ठीक है जिन छेत्रों में इसलाम का प्रभाव फैल गया वे दर अल इसलाम कह लाएं और उनके अधिकारी छेत्र का नाम क्या हो गया खिलाफत हो गया इसी को खिलाफत कहा जाता है तो उमीद करा हूँ आपको समझ में आ गया होगा पार्ट वन पार्ट टू हिस्ट्री का नो डाउन कर लिजेगा और अपने दोस्तों से शेर कीजेगा थैंक यू वेरी मच फू वाचिंग अस